15 जून उन्नीस सौ इक्यानवे, मैड्रिड शहर। ये स्पेन की एक सच्ची भूतिया घटना की कहानी है, जिसकी रिपोर्ट आज भी वहां के पुलिस स्टेशन में दर्ज है। रात का समय है और तेज बारिश हो रही है। तभी पुलिस वालों को रात को डेढ़ बजे एक लड़की का कॉल आता है। वो बहुत डरी हुई चिल्लाते हुए घर के अंदर किसी के घुसने की बात कहती है और शोर के साथ कॉल कट जाता है। वहां पहुंचकर डिटेक्टिव रोमेरो एक औरत को बदहवास भागते हुए देखता है। फिर वो अपनी टीम के साथ उस घर के अंदर घुसता है। घर में अंधेरा होने के कारण सब लोग अपनी टॉर्च ऑन कर लेते हैं और धीरे धीरे घर के अंदर की तरफ बढ़ने लगते हैं। घर में पहले से ही बहुत तोड़फोड़ हो चुकी थी। अब वो उस लड़की के रूम में पहुंचते हैं और कुछ ऐसा देख लेते हैं जो शायद उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा होगा। वो उस पर विश्वास नहीं कर पा रहे थे। उन सब की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और सांसें अटक जाती हैं। अब कहानी तीन दिन पहले से शुरू होती है, जहां एक पंद्रह साल की लड़की जिसका नाम वेरोनिका है, सुबह उठकर अपने तीन छोटे भाई बहनों को उठाती है। उसके पिता की हाल ही में मौत हो जाने के कारण उसकी मां एना परिवार को चलाने के लिए एक कैफे में काम करती है और पिछली रात किसी का बर्थडे सेलिब्रेट करने के कारण वो देर रात तक कैफे में काम कर रही थी, इसलिए वो देर तक सुबह सो रही थी। वेरोनिका अपने पापा से बहुत प्यार करती थी। उसको अपने पापा को खोने का गम हमेशा रहता। वो अपनी माँ के कमरे में जाकर चुपचाप अपने पापा की फोटो निकालकर अपने पास रख लेती है। इधर बच्चे सुबह सुबह जल्दी से स्कूल के लिए तैयार होते हैं। फिर वो सब स्कूल जाते हैं और वेरोनिका अपने छोटे भाई एंटोनिटो को उसकी क्लास में छोड़कर अपनी क्लास में चली जाती है। आज सूर्य ग्रहण का दिन है तो उसकी टीचर सूर्य ग्रहण होने का कारण सबको समझा रही थी। फिर वो सूर्य ग्रहण से जुड़ी प्राचीन संस्कृति की एक दंत कथा सबको सुनाती है कि प्राचीन समय में लोग इस ग्रहण को उजाले पर अंधेरे की जीत मानते थे और उनका मानना था कि इस समय मानव बलि देकर या उनका खून चढ़ाकर वो अपने मनचाही आत्मा को बुला सकते थे। वेरोनिका उन तस्वीरों और अपनी टीचर की बातों में खो सी जाती है। तभी स्कूल की बेल बजती है और वेरोनिका को होश आता है। फिर टीचर स्कूल के सभी बच्चों के साथ सूर्य ग्रहण को देखने के लिए स्कूल की छत पर इकट्ठा होते हैं। पर वेरोनिका और उसकी दोस्त रोजा और डायना का कुछ और ही प्लान था। वो तीनों छुपकर स्कूल के तहखाने में चले जाते हैं। वहां वेरोनिका अपने बैग से आत्माओं को बुलाने वाला ओइजा बोर्ड निकालती है। असल में वेरोनिका अपने मरे हुए पिता से बात करना चाहती थी और डायना अपने मरे हुए बॉयफ्रेंड से, और इन सब के लिए उन्होंने सूर्य ग्रहण का समय पहले से ही चुन रखा था। रोजा डायना से उसके बॉयफ्रेंड से रिलेटेड कोई चीज मांगती है, पर वो कुछ भी नहीं लाती। रोजा कहती है, जिससे तुमको बात करनी होती है तुमको उसकी कोई ना कोई चीज लानी ही पड़ती है, इससे उस आत्मा से बात जल्दी हो जाती है। वेरोनिका ये बात पहले से जानती थी, इसीलिए वो अपने पापा की फोटो पहले ही ले आई थी। अब वो तीनों बोर्ड पर एक कांच का गिलास रखकर उस पर अपनी उंगलियां रखते हैं और उसके चारों तरफ मोमबत्तियों को जला के पहले ही लगा देते हैं। अब वो आत्माओं को बुलाना शुरू करते हैं। सूर्य ग्रहण होने ही वाला होता है। सभी बच्चे फोटो की नेगेटिव रील को निकालकर ग्रहण को देखने लगते हैं। ग्रहण पड़ना शुरू हो जाता है। तभी बोर्ड पर गिलास अपने आप बहुत तेज घूमने लगता है और जैसे ही चाँद सूरज को पूरी तरह से ढक लेता है, तभी तहखाने में वो ग्लास गर्म हो जाता है, जिससे रोजा और डायना अपनी उंगली उस गिलास से हटा लेती हैं। लेकिन वेरोनिका अपनी उंगली गिलास पर ही रखती है। तभी अचानक गिलास अपने आप टूट जाता है। डायना डर कर उठ जाती है, लेकिन वेरोनिका अभी भी अपनी उंगली वहीं रखती है। अब उसकी उंगली से खून टपकने लगता है और बोर्ड पर गिर जाता है। तभी बोर्ड में आग लग जाती है। रोजा उसको बुझा देती है। अचानक अंधेरा होने की वजह से दोनों अपनी टॉर्च निकाल लेती हैं और वेरोनिका को ढूंढती हैं। वो उन्हें बेहोश मिलती है। तभी डायना भागकर मदद बुलाने जाती है। रोजा देखती है कि वेरोनिका बेहोशी की हालत में कुछ बड़बड़ा रही थी। रोजा पीछे हट जाती है। तभी वेरोनिका बहुत बड़ा मुंह फाड़कर अजीब सी आवाजों में चीखती है, जिससे वहां की सारी लाइटें ब्लिंक करने लगती हैं। सूर्य ग्रहण खत्म हो जाता है। अब वेरोनिका की आंख स्कूल के मेडिकल वार्ड में खुलती हैं, जहां डॉक्टर उसका चेकअप कर रही थी। डॉक्टर उसको बताती है कि शायद लो ब्लड प्रेशर और आयरन की कमी की वजह से तुम बेहोश हो गई थी और उसको कुछ देर यहीं रेस्ट करने के लिए बोलती है। फिर स्कूल की छुट्टी होने के बाद वेरोनिका अपनी बहनों के साथ जैसे ही घर जा रही थी, तभी उसकी बहन उसको बताती है कि सिस्टर हरमाना उसको देख रही है। उसकी दूसरी बहन उससे कहती है, वो कैसे देख सकती हैं, वो तो अंधी हैं। तभी वेरोनिका उनको देखती है तो वो सच में जैसे वेरोनिका को ही देख रही थी। वेरोनिका को बड़ा अजीब सा लगता है। अब वो सब अपने घर पहुंचते हैं। वेरोनिका अपने बैग से बोर्ड निकाल कर देखती है, उसके दो टुकड़े हो चुके थे। वो उसको वापस बैग में डाल देती है। फिर अपनी अलमारी के ऊपर रखकर कमरा बंद करके जैसे ही निकलती है, उसको कमरे में से आवाज आती है। वो वापस आकर देखती है कि उसका वो बैग नीचे गिरा हुआ है। फिर वो उसको उठाकर बेड के नीचे रख देती है। फिर वो सबको खाना परोसती है और जैसे ही उसको खुद खाने की कोशिश करती है, उसका हाथ कांपने लगता है और वो बड़ी मुश्किलों से वो निवाला अपने मुंह में रखती है, लेकिन उसका हाथ अभी भी कांप रहा था। तभी अचानक से वो सारा खाना बाहर उगल देती है। अब वो बाथरूम में जाकर सब साफ कर रही होती है तो देखती है कि उसके कंधे पर किसी की उंगलियों के निशान थे। वो कुछ समझ नहीं पाती। अब वो अपनी फ्रेंड रोजा को कॉल करती है, लेकिन रोजा की माँ बताती है कि वो डायना के साथ कहीं बाहर गई है। फिर वो अपने छोटे भाई को टब में नहला रही होती है। तभी उसको अपने रूम से कुछ आवाजें आती हैं। वो वहां जाकर देखती है, लेकिन तभी उसका भाई एंटोनिटो की चीखने की आवाज आती है। वो भागकर उसके पास जाती है तो देखती है कि गर्म पानी की वजह से उसका शरीर हल्का सा जल जाता है। अब वेरोनिका उसे लिटाकर लोशन लगाती है और उससे माफी मांगती है तो वो बोलता है कि ये तुम्हारी गलती नहीं थी और कहकर सो जाता है। अब वेरोनिका भी सोने के लिए अपने रूम में जाती है और सबसे पहले अपना बैग बेड के नीचे से निकालकर अपनी अलमारी में रखकर सो जाती है। तभी अचानक से आधी रात में उसकी आंखें खुल जाती हैं और वो अपने पापा को बिना कपड़ों के उसका नाम पुकारता हुआ देखती है और जैसे ही पीछे हटती है तभी कुछ हाथ उसको बेड पर लिटाकर जकड़ लेते हैं। वो चीखती चिल्लाती है और घबराकर उठ जाती है। सुबह हो चुकी थी। वो सपना था। वो सब अब स्कूल जाते हैं। वहाँ वेरोनिका की दोस्त उसको इग्नोर करती हैं। फिर वेरोनिका अपने सवालों के जवाबों को ढूँढने के लिए वापस स्कूल के तहखाने में जाती है और वहाँ अपने पापा की फोटो उठाती है जो उससे वहीं रह गई थी। उसको वहाँ सिस्टर हरमाइनी मिलती है। वो वेरोनिका से पूछती है, तुम कौन सी क्लास में हो? वो बताती है नाइन्थ। और वो ये भी बताती है कि स्कूल के बच्चे आपको सिस्टर डेथ कह के बुलाते हैं। हरमाना बोलती है, मुझको पता है और ये नाम मेरे नाम से ज्यादा अच्छा है। और वेरोनिका से कहती है कि तुम्हारे हाथ में क्या है? वेरोनिका चौंक जाती है और वो पूछती है, आप अंधी हो, फिर भी आपको कैसे पता कि मेरे हाथ में कुछ है? वो अपने पिता की फोटो उनको देती है। हरमाना उसको छूती है और घबराकर गुस्से में कहती है, तुमने यहाँ जो कुछ भी किया वो बहुत खतरनाक था। वेरोनिका कहती है कि मैं अपने पापा से बात करना चाहती थी। फिर हरमाना उसको बताती है कि तुमको अब अपने भाई और बहनों की रक्षा करनी होगी, क्योंकि जो कुछ भी तुमने किया है उससे एक बुरी आत्मा तुमसे जुड़ गई है और अभी भी वो तुम्हारे साथ ही है। तभी स्कूल की छुट्टी हो जाती है। वेरोनिका रोजा से कल के हादसे के बारे में पूछती है, पर वो उसको कुछ नहीं बताती। वेरोनिका वापस आकर अपने घर में प्राचीन काल का एक रक्षा कवच बनाती है और उसको टांगती भी है। अब रात को जब बच्चे सो रहे थे तो उसको एक साया अपने सामने वाले अपार्टमेंट में दिखाई देता है। वो डर जाती है और भागकर बच्चों के रूम में जाकर देखती है कि वो सब सो रहे थे। तभी वो दीवार पर एक साया देखती है जो उन रक्षा कवच को छूते ही जला देता है। वेरोनिका जैसे ही बच्चों को बचाने की कोशिश करती है तो कोई अदृश्य हाथ उसका हाथ पकड़ लेता है, जिससे उसके हाथ पर निशान बन जाता है। तभी वो देखती है कि एक साया उसकी बहन का गला दबा रहा है। वेरोनिका जैसे ही उसको बचाने जाती है तभी उसकी दूसरी बहन उसको रोक देती है। असल में वेरोनिका ने ही उसका गला दबा रखा था। वेरोनिका होश में आती है और फिर वो बच्चों से कहती है कि तुम सब अब मेरे साथ सो। बच्चे उसके साथ ही लेट जाते हैं। वो खुद जागने के लिए टीवी ऑन रखती है। कुछ देर बाद उसको फिर एक आहट सुनाई देती है। उसको दरवाजे के दूसरी तरफ एक साया दिखाई देता है। वेरोनिका उसकी तरफ क्रॉस दिखाती है। दरवाजा खुलता है। वो उसकी माँ एना होती है। बच्चे उसको बताते हैं कि घर में कोई था। तभी वो पुलिस को कॉल करने वाली होती है तो बच्चे बोलते हैं कि वो भूत था और वेरोनिका ने उसको देखा था। थोड़ी देर बाद वो वेरोनिका के रूम में जाकर उस पर गुस्सा करती है और कहती है, बच्चे छोटे हैं, उनको भूतों की कहानी मत सुनाओ, वो सो नहीं पाएंगे। वेरोनिका अपनी माँ को समझाने की बहुत कोशिश करती है पर वो रूम से चली जाती है। इधर वेरोनिका भी सो जाती है। वो सपने में देखती है कि उसके भाई बहन उसको खा रहे हैं और बड़ी घबरा कर उठ जाती है। वो देखती है कि उसको ब्लीडिंग शुरू हो गई है। ये उसकी फर्स्ट डेट थी। फिर वो तुरंत अपने बेड को साफ करती है और अपने गद्दे को पलट कर देखती है तो नीचे से वो हल्का सा जला होता है। वो कुछ समझ नहीं पाती। फिर उसका छोटा भाई उसको बताता है कि रात पापा आए थे और वो आज रात मुझको अपने साथ ले जाएंगे। वेरोनिका घबरा जाती है और उससे कहती है कि तुम कहीं नहीं जाओगे और अगर तुम्हें कहीं डर लगे तो कान में उंगली डालकर मेरा नाम बोलना। फिर वो उन सभी बच्चों का गद्दा पलट कर देखती है। वो सारे नीचे से बहुत ज्यादा जले हुए थे। फिर वेरोनिका बच्चों को अपनी माँ के पास छोड़कर सिस्टर हरमाना के पास जाती है और वो उससे कहती है कि मुझे पता है आपको भी मेरी तरह साए दिखाई देते हैं। हरमाना कहती है कि मैं लंबे समय से कोशिश कर रही हूँ कि वो मुझको ना दिखाई दें, क्योंकि उनको देखने के लिए आंखों की जरूरत नहीं है। फिर वेरोनिका उनसे पूछती है कि मैं उन सायों को अपने से दूर कैसे करूँ। हरमाना उससे कहती है कि जो दरवाजा तुमने खोला है उनको उसी रास्ते से वापस करके उस दरवाजे को हमेशा के लिए नष्ट करना होगा। तभी स्कूल की डॉक्टर आकर हरमाना को वापस ऊपर ले जाती है। हरमाना जाते जाते कहती है, तुम्हारे सवालों के जवाब बुक में हैं जो तुम पढ़ती हो, और कहकर वहाँ से चली जाती है। वेरोनिका तुरंत उस बुक को खोलकर पढ़ती है, पर पन्नों के जल जाने के कारण वो उसको पढ़ नहीं पाती। फिर वो तुरंत जाकर एक नया ओइजा बोर्ड खरीदती है। उसके साथ उसको वो बुक भी मिल जाती है। वो उस बोर्ड को वहीं डस्टबिन में फेंक देती है और बुक को पढ़कर समझ जाती है और तुरंत अपनी दोस्त रोजा से मिलने उसके घर जाती है। उसके यहाँ पार्टी चल रही होती है। वो रोजा से कहती है कि हमको वो सब फिर से करना होगा और जिसको बुलाया है उसको वापस भेजना होगा और साथ ही उसे अलविदा कहना होगा, तभी वो यहाँ से जाएगा। फिर रोजा उसको बताती है कि उस दिन तुमने मेरे कान में एक बात कही थी कि पंद्रह तारीख को तुम मर जाओगी, इसलिए हम बहुत ज्यादा डर गए और अब वो सब वापस से नहीं करेंगे। अब वेरोनिका को कोई रास्ता नहीं दिखाई देता। वो बहुत परेशान होती है और वापस अपनी माँ के पास आती है, पर एना बिजी होने के कारण उससे बात नहीं कर पाती। फिर वेरोनिका बच्चों के साथ घर आ जाती है और कोई रास्ता ना दिखने के कारण उस बोर्ड को वापस चिपकाती है और अपने छोटे भाई एंटोनीटो को रक्षा कवच बनाने को कहती है। वेरोनिका बच्चों को बताती है कि हम एक खेल खेलेंगे, क्योंकि उसने सोच लिया था कि वो अब अपने भाई बहन के साथ ही उस दरवाजे को बंद करेगी। इधर उसका भाई सुरक्षा कवच की जगह बुरी आत्माओं को आकर्षित करने वाला निशान बना देता है। अब वो तीनों बहनें मिलकर बोर्ड पर ठीक वैसे ही करती हैं जैसे वेरोनिका और उसकी दोस्तों ने स्कूल के तहखाने में किया था। कांच का गिलास फिर से बोर्ड पर हिलने लगता है। तभी वेरोनिका कहती है, हमने तुमको अलविदा कहने के लिए बुलाया है, लेकिन वो साया जाने से मना कर देता है और एकदम से दरवाजा खुलने से मोमबत्तियां बुझ जाती हैं। बोर्ड फिर से फट जाता है और इस बार गिलास गिरकर लुढ़कता हुआ वेरोनिका के कमरे के दरवाजे पर जाकर टक्कर मारने लगता है। वेरोनिका धीरे धीरे उस गिलास के पीछे आती है और अपना दरवाजा खोलती है। गिलास अंदर आ जाता है। वो देखती है कि उसका गद्दा खून की वजह से बहुत ज्यादा गंदा हो गया है और जैसे ही वो उसको छूती है साया उसका हाथ पकड़ लेता है, लेकिन वेरोनिका उससे अपना आप को छुड़ा लेती है और वहाँ से भागती है। साया उस गद्दे से बाहर निकलता है। तभी घर के सारे बल्ब फूट जाते हैं। वो तुरंत पुलिस को कॉल करती है। कहानी की शुरुआत यहीं से हुई थी कि पुलिस उसकी मदद के लिए निकल पड़ी है। तभी अचानक साया उसके भाई को उठा लेता है। वेरोनिका उसको बचाने के लिए उसके पीछे भागती है और बाथरूम का शीशा तोड़कर अपने भाई को उठाकर अपनी बहनों के साथ उस बिल्डिंग से बाहर निकलने की कोशिश करती है। तभी वो शीशे में देखती है कि उसकी गोदी में असल में उसका भाई ही नहीं था, वो उसकी कल्पना थी। तभी वो दोनों बहनों को बाहर निकालकर खुद वापस घर के अंदर अपने भाई को ढूंढने चली जाती है। इधर बाहर पुलिस आ चुकी होती है और एना भी बच्चों के पास पहुंचकर वेरोनिका और एंटोनिटो के बारे में पूछती है। उधर घर के अंदर एंटोनिटो बाथ टब में बैठा हुआ मिलता है, पर साया उसको खींच लेता है और वेरोनिका को चांटा मारता है। वेरोनिका का सर शीशे पर जाकर लगता है और शीशा टूट जाता है। वो उस टूटे हुए शीशे को उठा लेती है। अब वो धीरे धीरे अपने भाई के पास जाने लगती है। साया उसके ठीक पीछे चल रहा होता है। तभी वो अपने भाई के पास पहुंचती है। वो अलमारी में छुपा हुआ था। वो उसको बहुत आवाज लगाती है, लेकिन एंटोनिटो अपने कानों में उंगली डालकर सिर्फ वेरोनिका का ही नाम ले रहा होता है। तभी वेरोनिका अपने आप को आईने में देखकर डर जाती है। फिर अचानक से उसको पिछले तीन दिन की सारी बातें रियलाइज होती हैं। वो समझ जाती है कि वो साया बाहर नहीं है, बल्कि शुरू से ही वो उसके अंदर ही था और वो सब वही उससे करवा रहा था। वेरोनिका अब इन सब का अंत करने के लिए खुदकुशी करने की सोच लेती है, क्योंकि अब उसके पास कोई रास्ता ही नहीं बचा था। पर वो साया उसको हवा में ही पकड़ लेता है और उसके मुंह में अपना हाथ डाल देता है। इसी समय डिटेक्टिव रोमेरो और उसकी टीम उस कमरे में पहुंचती है और वेरोनिका को बड़े अजीब ढंग से हवा में झूलते हुए और चिल्लाते हुए देखती है, जिसको देखकर उन सबकी सांसें अटक और आंखें फटी की फटी रह गई थी। तभी वेरोनिका बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। वो लोग उसको तुरंत हॉस्पिटल लेके जाते हैं। इधर डिटेक्टिव रोमेरो वेरोनिका की तस्वीर को देख रहे होते हैं। तभी अचानक से उस तस्वीर में आग लग जाती है और वो आग उसका सिर्फ चेहरा जला देती है। तभी एकदम से घर की लाइट वापस आ जाती है। रोमेरो को एक वायरलेस आता है कि वेरोनिका की डेथ हो गई है। अब डिटेक्टिव रिपोर्ट बनाता है और लिखता है, घर के सदस्यों के बयान के हिसाब से वेरोनिका ने तीन दिन पहले ओइजा बोर्ड का इस्तेमाल किया था। तभी से उसके साथ अजीब और गरीब हादसे होने लगे थे और घर में भूतिया घटना घटने लगी थी। उसको साये दिखाई देने लगे थे और डिटेक्टिव के दो सहायक जांचकर्ता जो घर में उसके साथ घुसे थे, उन्होंने वहां बहुत घुटन महसूस करी और वो तुरंत घर को छोड़कर बाहर आ गए थे। लेकिन वो पूरे दो हफ्तों तक बीमार रहे। और साथ ही इस घटना के एक महीने बाद रोमेरो ने अपना ट्रांसफर किसी दूसरे शहर में करा लिया था। ये स्पेन की पहली ऐसी घटना थी जिसमें वहां की पुलिस खुद उन भूतिया घटनाओं की जीती जागती गवाह थी। और इस कहानी के अंत में हमने उसकी सच्ची तस्वीरें दिखाई हैं और ये सच्ची भूतिया कहानी यहीं खत्म हो जाती है। आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।